Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम Class6 Maths की बुक का Chapter 8 डेसिमल्स की Exercise 8.2 के क्वेश्चन 1 और 2 देखेंगे। इससे पहले हम लोग 8.1 पूरी कंप्लीट कर चुके हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और अच्छा लगता है तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो क्वेश्चन 1 जो है, complete the table with the help of these boxes and use decimal to write the number. तो हमें ये वाली जो टेबल यहाँ पे, ये टेबल जो गिवन है, हमें इस टेबल को कंप्लीट करना है with the help of these boxes. मतलब ए में 1 कितने हैं, 2 और 10 कितने हैं, 100 कितने हैं, ठीक है, और नंबर क्या है, तो हमें ये बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको ना एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे कि 2056 कोई सा भी नंबर ले सकते हैं आप। तो ये जो लास्ट वाला होता है ना, इसको हम लोग कहते हैं वंस, इस वाले को हम लोग टेंस कहते हैं, इस वाले को हम लोग 100 कहते हैं और इस वाले को हम लोग 1000 कहते हैं। और अगर यहाँ पे पॉइंट लगा हो, सपोज करो 0.78 हो, तो पॉइंट के बाद वाला जो होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं, टेंथ्स, ठीक है, इस वाले को कहते हैं हंड्रेड्स, ठीक है, टी एच एस, ये टी एच एस वाले लग जाते हैं। इतना देख लिया हमने, अब हम क्वेश्चन देखते हैं। समझ में आ गया? जो पॉइंट के बाद वाले नंबर होते हैं ना, जैसे कि 7.82 है ये, तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा पॉइंट के बाद वाला टेंथ्स, और ये सेकंड नंबर वाला क्या हो जाएगा, सेकंड नंबर वाला हो जाएगा हंड्रेड्स, ठीक है, ये हो जाएगा हंड्रेड्स, ये हो जाएगा टेंथ्स और ये हो जाएगा हंड्रेड्स। अब ए वाला जो पार्ट है इसमें हमें बोला गया है वंस, टेंस और हंड्रेड, ये कौन-कौन से हैं। तो ए में अब ज़रा एक बार ये देखो कि कितने कितने हम हैं, ये हम लोगों को बताना है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे तो किस तरीके से हम लोग को देखना है, तो बच्चों देखो क्या करना है इसमें, हमें सबसे पहली चीज़ ये देखनी है कि ये जो ब्लॉक्स हैं, मतलब ये जो डब्बे हैं ना, ये टोटल डब्बे कितने हैं। तो अगर मैं आप लोगों को देखो ब्रॉडली काउंट करके बताऊं तो ऐसे करके देखो, ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है, और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये वाला 10 है, यानी कि ये टोटल डब्बे कितने हैं, 10 इंटू 10 यानी कि 100 हैं। तो ये टोटल नंबर ऑफ बॉक्सेस कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ बॉक्सेस हैं ये 100, ठीक है। आप लोगों को समझ में आ रहा है कि टोटल नंबर ऑफ बॉक्सेस क्या है, 100 हैं टोटल बॉक्सेस। अब 100 में से अगर टोटल 100 हैं, 100 में से कितने ये शेडेड हैं, ठीक है, टोटल कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ छोटे छोटे बॉक्स हैं 100, 100 में से शेड वाले कितने हैं, तो देखो ये 1 यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरे 10 हैं और ये फिर से 10 हैं और ये कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, यानी कि 26। तो 10 प्लस 10 प्लस 6 26। तो टोटल कितने हैं, अगर हम ए वाले की बात करें तो टोटल तो बॉक्सेस कितने हैं, टोटल तो सब में ए बी सी सब में ही टोटल बॉक्सेस कितने हैं, हंड्रेड हैं सब में, सबके सबों में टोटल बॉक्सेस कितने हैं, हंड्रेड, ठीक है। हंड्रेड में से जो शेडेड वाले हैं, हंड्रेड में से जो शेडेड हैं वो कितने हैं इसमें ए में ट्वेंटी सिक्स। तो यानी कि अगर हम लोगों को नंबर निकालना हो, नंबर नंबर निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टोटल वाला नीचे लिखेंगे और शेडेड वाला ऊपर लिखेंगे, तो क्या आ जाएगा नंबर निकालने के लिए ट्वेंटी सिक्स अपॉन हंड्रेड। तो जब भी ऐसा हो ना, ऊपर ट्वेंटी सिक्स है और नीचे हंड्रेड है, तो नीचे दो ज़ीरो हैं, तो हम ऐसा करते हैं कि जो ये दो नंबर दो है ना, इसके आगे पॉइंट लगाते हैं और फिर यहाँ पे ज़ीरो लगा देते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स। तो नंबर क्या आ गया, नंबर तो ये आ गया ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स, ठीक है। कैसे आया, टोटल हंड्रेड थे, शेडेड ट्वेंटी सिक्स थे, तो ट्वेंटी सिक्स अपॉन हंड्रेड, ठीक है, ये आ जाएगा zero point two six, zero point two six आ गया। अब ये वाला जो चीज़ था ये हमारा रफ वर्क था, ठीक है, रफ वर्क होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स यहाँ पे हम लोग भर देंगे। अब इसके इसमें हम लोग ऐसे करके लिखते हैं, देखो ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स आ गया। अब ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स को अगर हम लें तो ये क्या है, ये वाला पॉइंट से आगे वाला तो वंस होता है, ठीक है, तो वंस में क्या है, वंस में हमारा यहाँ पे ज़ीरो है, पॉइंट से आगे वाला वंस होता है तो वंस में ज़ीरो है। और ये वाला मैंने आपको क्या बताया था, ये होता है टेंथ्स, तो टेंथ्स पे क्या आ गया, टू आ गया। और हंड्रेड्थ, हंड्रेड्थ जो है, हंड्रेड्थ पे क्या आ गया, हंड्रेड्थ पे सिक्स आ गया। तो हमारा क्या हो गया, वन पे ज़ीरो है, टेन पे टू है और हंड्रेड पे सिक्स है, और नंबर क्या है, ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स हमारा नंबर है, ठीक है। अब बी वाला पार्ट देखते हैं। अब देखो बी पार्ट में हम लोगों को दो बॉक्सेस बना करके दे रखे हैं, एक ये बॉक्स है और एक ये बॉक्स है, और इस वाले बॉक्स में सारे के सारे शेडेड हैं, सारे के सारे शेडेड हैं, यानी कि हंड्रेड बाय हंड्रेड है। हंड्रेड बाय हंड्रेड क्या होता है, हंड्रेड बाय हंड्रेड तो वन होता है, तो यानी कि इसकी वंस प्लेस पे तो ये आ गया वन, क्यों, क्योंकि सारे के सारे शेडेड हैं। अब ये वाला, इसके आगे वाला, इसके आगे वाला जो है टोटल तो क्या है, टोटल हंड्रेड है, हंड्रेड में से शेडेड कितने हैं, देखो टेन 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 और एट, यानी कि ten plus ten plus ten thirty और थर्टी प्लस एट थर्टी एट, तो यानी कि पॉइंट थ्री एट। तो नंबर क्या आ गया, one point three eight. Point three eight कैसे आया, देखो ना थर्टी एट थे तो थर्टी एट अपॉन हंड्रेड में करूँगी, है ना, और दो ज़ीरो जो हैं इसमें ऊपर वाला जो होता है इसके आगे ज़ीरो लग जाता है ऐसे करके, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री एट था, ज़ीरो पॉइंट थ्री एट में वन ऐड होगा तो वन पॉइंट थ्री एट हो जाएगा। आया समझना आप लोगों को, पक्के से आया है ना। क्या किया है देखो हम लोगों ने, ये वाला तो वन ही हो गया क्योंकि सारे के सारे शेडेड हैं, और इसमें थर्टी एट थे तो थर्टी एट को हमने हंड्रेड से डिवाइड करेंगे क्योंकि टोटल हंड्रेड है, तो पॉइंट थ्री एट आ गया, तो वन पॉइंट थ्री एट यहाँ पे आ गया। अब वंस क्या है, वंस तो यहाँ पे वन है, और हमारा टेंथ क्या है, टेंथ, टेंथ हमारे पास यहाँ पे थ्री है और हंड्रेड्थ, हंड्रेड्थ, हंड्रेड्थ यहाँ पे हमारे पास एट है। तो यानी कि ये हमारे पास आ गया वन पॉइंट थ्री एट, ठीक हो गया, ये हमारे पास वन पॉइंट थ्री एट आ गया, ठीक है। अब देखो ये सी वाला पार्ट, इसमें क्या है, देखो सी वाले में कि ये जो कंप्लीट है ये पूरा का पूरा, ये क्या है, ये पूरा वन है क्योंकि इसमें सारे के सारे शेड हो रखे हैं। और इसमें कितने शेड हो रखे हैं, ये टेन, ये टेन और ये एट, यानी कि ट्वेंटी एट ये वाले शेड हो रखे हैं, ठीक है, ट्वेंटी एट ये वाले शेड हो रखे हैं। इसका मतलब क्या हो जाएगा, वन, वन तो यही था और इधर ये इधर वाले ट्वेंटी एट थे तो डिवाइडेड बाय हंड्रेड क्योंकि टोटल हंड्रेड है, तो ये हो जाएगा पॉइंट टू एट और ये था आगे वाला वन, तो ये क्या टोटल मिला करके वन पॉइंट टू एट। आपको कैलकुलेशन करने की भी ज़रूरत नहीं है, टू एट, ठीक है, one point two eight, one point two eight पे देखो वंस ये हो गया, टेंथ और टेंथ एट आ गया। अगर मैं इसको इस तरीके से करे बिना भी खाली ऐसे ही देख के ही पता लगाना चाहूँ तो वो भी इजीली हम लोग लगा सकते हैं। कैसे, देखो इसमें कितने थे, इसमें छब्बीस थे, छब्बीस थे और हंड्रेड से डिवाइड करेंगे छब्बीस को, यानी कि ट्वेंटी सिक्स को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स आ जाएगा। और यहाँ क्या है ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स, पॉइंट इधर तो लगाना नहीं है तो ज़ीरो टू सिक्स, यहाँ पे वन पॉइंट थ्री एट आया तो one three eight, one point two eight आया तो वन टू एट, यहाँ पे वन वन क्यों आया, देखो ये क्योंकि पूरा का पूरा ये था तो वन आ गया, और ये थर्टी, थर्टी एट थे तो पॉइंट थ्री एट आ गए। इसी तरीके से ये वाला पूरा का पूरा था तो वन आ गया, और इसमें कितने थे, ट्वेंटी एट थे तो पॉइंट टू एट। तो इस तरीके से आंसर हमारा आ गया। फर्स्ट वाला क्वेश्चन हमारा हो गया है। अब जैसे फर्स्ट वाला था इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन भी हम लोग को करना है। Write the decimal numbers in the following place value table in the decimal form. अब ये जो है ना, इसमें हम लोगों को हंड्रेड पे ये है, टेन पे ये है, वन पे ये है, टेंथ पे ये है, हंड्रेड पे ये है और थाउजेंड पे ये है। तो ये जो हम लोगों को नंबर गिवन है ना, इनको हमें ना इस फॉर्म में लिखना है। जैसे कि अगर मैं पूरा का पूरा नंबर लिख दूँ, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो थ्री, ये वाला यहाँ पे ए, ए पार्ट देखो क्या है, ज़ीरो ज़ीरो थ्री, तो यानी कि हंड्रेड टेंस और वंस, ये वंस प्लेस है, ये हंड्रेड, ये वंस प्लेस है, ये टेंस प्लेस है और ये हंड्रेड प्लेस है। तो ये हमने लिख दिया। टेंथ प्लेस क्या होती है, टेंथ प्लेस हमेशा पॉइंट के बाद आती है, तो पॉइंट के बाद क्या है, टू है। हंड्रेड प्लेस पॉइंट, पॉइंट के दूसरे पे आती है और थाउजेंड प्लेस पॉइंट के तीसरे नंबर पे आती है। तो जो ए वाला है, ए वाला हम लोगों का इस तरीके से बन जाएगा। क्या बन रहा है ये, zero zero three point two five zero, और पॉइंट के आगे ज़ीरो ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती, तो ए क्या हो जाएगा, three point two five zero. ए का आंसर हमारा आ जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव ज़ीरो, ठीक है, ये हम लोगों का ए का आंसर आ जाएगा, राइट।
अब हम लोग बी देख लेते हैं। ए वाला आया समझ? इसको आप लोग, हम लोगों को क्या बोला गया था, हम लोगों को write numbers given in the following place in the decimal form. तो डेसिमल फॉर्म में इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं, ऐसे करके देखो। ए वाला अगर मैं प्रॉपर डेसिमल फॉर्म में अगर करके लिखूँ तो इसको ऐसे करके लिख सकते हो आप, थ्री प्लस क्या लिखोगे, टू बाई टेन, क्योंकि इसके आगे वाले तो ज़ीरो ज़ीरो हैं, प्लस फाइव बाई हंड्रेड, तो ये क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव, क्योंकि इसके आगे भी ज़ीरो है और इसके आगे भी ये दोनों के दोनों ज़ीरो हैं। तो zero zero three plus two by ten plus five by ten plus zero, तो ए जो है उसका आंसर क्या आ गया, ए वाले का, ए वाले का आंसर आ गया थ्री पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब देखो बी पार्ट जो है इसमें हम लोगों को कैसे करना है, बी पार्ट में ए वाला ये हो गया, अब मैं आपको ए वाला नोट कर लो, मैं यहाँ पे ही रब करके दिखा रही हूँ। बी पार्ट देखो, बी पार्ट में हमें क्या है, वन पे हंड्रेड पे हमारा वन है। अब पूरा का पूरा ना नंबर ये वाला जो है ये एज इट इज़ उतार दो, one zero two six three zero. अब देखो ये तीन, ये वाला वन से है ऐसे आ जाएगा, टेन से ऐसे आ जाएगा, हंड्रेड है ऐसे आ जाएगा, बट जब भी टेंथ्स वंस के बाद, वंस के जस्ट बाद आप लोगों को पॉइंट हमेशा ही लगा देना होता है। तो यहाँ पे आ जाएगा one zero two point six three, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट के बाद पॉइंट के आगे अगर नंबरों से सबसे आगे होगी ज़ीरो तो भी उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, और पॉइंट के लास्ट में अगर ज़ीरो हो तो भी उसकी वैल्यू नहीं होती। तो इसका मतलब हम लोगों का जो बी वाला है वो ये हो जाएगा। और दूसरे तरीके से आप लोग बी को कैसे लिख सकते हो, इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि पहले आ, ये क्या है, वन है, ठीक है, वन कौन से प्लेस पे है, वन जो है वो हंड्रेड प्लेस पे है, यानी कि वन की मल्टीप्लाई हंड्रेड से होगी, टेंस ज़ीरो हो जाएगा यहाँ पे, और ये वन से हंड्रेड क्यों लिखा मैंने, क्योंकि ये हंड्रेड प्लेस पे है तो ये हंड्रेड हो जाएगा। फिर टेंथ पे है, ठीक है, और फिर उसके बाद हंड्रेड पे है, हम्म, ओ एक सेकेंड, ऐसे करके आएगा, six upon ten plus three upon hundred और ज़ीरो, तो ये सब मिलकर के क्या बन जाएगा, ये सब मिलकर के बन जाएगा one zero two point six three. इस तरीके से आप लोग इसको लिख सकते हो। कैसे लिखा मैंने, वन था ना यहाँ पे, ये देखो ये वन था, ये वन कौन से प्लेस पे था, हंड्रेड प्लेस पे था, इसलिए मैंने इसको हंड्रेड लिखा है। ये तो ज़ीरो का ज़ीरो ही है, ये वन से है यानी कि एक पे है, और ये सिक्स वन अपॉन टेन आएगा क्योंकि टेंथ पे है, हंड्रेड थ्री अपॉन हंड्रेड आएगा, और ये तो ज़ीरो है, तो one zero two point six three. अब देखो ये वाला सी वाला, टू वाला आ गया बी, अब ये देखो सी, इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं सी वाले को, सी बिल्कुल सेम तरीके से है। यहाँ पे सी में हम लोग क्या लिखेंगे, ये क्या है, ये तो ज़ीरो है, ये थ्री टेंस पे है यानी कि टेन आएगा, और यहाँ पे वंस ज़ीरो पे है। अब ये भी ज़ीरो है और टू हंड्रेड्स पे है यानी कि टू अपॉन टेन, और फाइव थाउजेंड पे है यानी कि एक दो तीन। अब इसको कैसे लिखोगे, ये तो ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, सब ज़ीरो <laughs> तो ये हो जाएगा थर्टी, क्योंकि यहाँ यहाँ के बाद पॉइंट लग जाता है। ये तीन जो ये वंस टेंस थाउजेंड है और ये टेंथ्स में है, तो इधर तो सिर्फ थर्टी बचा, थर्टी पॉइंट ज़ीरो टू फाइव, तो ये हो जाएगा थर्टी पॉइंट ज़ीरो टू फाइव। कैसे, देखो टू क्योंकि पॉइंट के बाद थे ना, तो ये ज़ीरो है, ये टू है और ये फाइव है। ये कितना अपॉन हंड्रेड है तो पॉइंट के दो बाद आएगा, अपॉन थाउजेंड है तो पॉइंट के तीन बाद आएगा। तो इस तरीके से ही हम लोगों ने इसको लिख दिया है, ठीक है। थोड़ा सा टफ है समझने में, हल्का सा, बट आप लोग करेंगे ना एक दो बार तो अच्छे से समझ में आएगा और होपफुली आप लोगों को आ भी रहा होगा। अब हम डी पार्ट देख लेते हैं। डी पार्ट देखो, डी पार्ट में ये हमारा है टू, टू कितनी पोजीशन पे, हंड्रेड पे है, तो यानी कि इसको हम लोग लिखेंगे टू हंड्रेड। फिर वन, वन कौन सी पोजीशन पे है, टेंस पे, यानी कि हम इसे टेन लिखेंगे। और ये है वन, ये वंस पे है तो इसको हम वन ही लिखेंगे। ये टेंथ्स पे है तो यानी कि नाइन अपॉन टेन लिखेंगे। और ये हंड्रेड्स पे है यानी कि ज़ीरो ही आएगा ये तो, और ये टू है थाउजेंड्स पे तो यानी कि थाउजेंड के उस पर वन अपॉन एक दो तीन ये आ जाएगा। तो अब ये देखो यहाँ पे ऐसे करके मैं अगर लाइन खींच दूँ, क्योंकि ये वंस है, ये टेंस है, ये हंड्रेड है और इसके बाद वाले ये तीनों पॉइंट में आएंगे, तो ये हो जाएगा two hundred twenty one, sorry two hundred eleven point nine zero two. कैसे, क्योंकि ये पॉइंट ये है ना टेन है तो पॉइंट के एक, एक बाद आएगा, ये तो ज़ीरो था तो ऐसे ही रह जाएगा, और ये पॉइंट के तीन बाद आएगा, तो two one one point nine zero two, तो ये क्या आ जाएगा two one one point nine zero two, ठीक है। तो ये हम लोगों के आंसर्स हैं ये वाले, ठीक है। अब हम लोग लास्ट पार्ट ई पार्ट देख लेते हैं। ई पार्ट में हम लोगों को बोला गया है, ये देखो ये वाला तो ज़ीरो है, ये वाला जो टेंस वाला है, टेंस वाला वन पे आ रहा है, तो यानी कि वन अपॉन टेन। ये वंस वाला टू है और ये टेंथ वाला टू अपॉन टेन है, ठीक है, इसको हटा दो। और हंड्रेड वाला, हंड्रेड वाला फोर है तो फोर अपॉन हंड्रेड में आ जाएगा, और ये थाउजेंड वाला है वन अपॉन थाउजेंड। डी वाला मैं मिस वो रब कर रही हूँ, ठीक है, ये हो गया है ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा यहाँ पर, एक सेकेंड, ये अपॉन में थोड़ा ना आएगा, एक सेकेंड, यहाँ पे ये टेन आएगा, मैंने सॉरी गलती से अपॉन लिख दिया था। तो ये वाला फाइनली हमारे पास हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट टू फोर वन।
देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ही टेन प्लस टू ट्वेल्व हो जाएगा और ये सब जो है इधर वाला ये पॉइंट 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 आ जाएंगे तो ट्वेल्व पॉइंट टू वन फोर, तो ये आंसर आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट टू फोर वन। क्या हो जाएगा ये, ये वाला हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट टू फोर वन, ठीक है। अब मैं आपको एक और बार सबके आंसर्स सबके सामने लिख के दिखा देती हूँ क्या क्या है। ई वाले से ही स्टार्ट करते हैं, लास्ट वाले से। ए, चलो ए वाले से स्टार्ट कर लेते हैं। ए जो है, ए वाला हमारे पास आंसर आया हुआ है, ए आया है थ्री पॉइंट टू फाइव। बी जो है, बी आया हुआ है one zero two point six three. C है हमारे पास three zero point zero two five. D है हमारे पास two one one point nine zero two और ई है हमारे पास ट्वेल्व पॉइंट टू फोर वन। तो ये जो है ना, ये सारे के सारे, ये हमारा आंसर है, ठीक है। ये अब आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.